नमस्कार। आज इस मंच पे उपस्थित विशिष्ट अतिथि और ख़ासकर हमारे जी मीडिया को धन्यवाद हम प्रेषित करना चाहेंगे कि इस योग दिवस पे आपने इतने अच्छे आयोजन किया, लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए आपकी कोशिश निश्चित रूप से सराहनीय है। और योग के बारे में तो बहुत कुछ लोग जानते ही हैं, भले ही वो टाइम नहीं मिल पाए और कर नहीं पाते हैं, बट जानकारी सब लोगों को है। और ये जो पिछले पंद्रह सालों में जो चीज़ें डेवलप हुआ है हमारे यूथ्स में भी और ओल्ड एज के लोगों में भी, योग के प्रति जो श्रद्धा भाव और उसके प्रति जो विश्वास है वो निश्चित रूप से बढ़ा है, ये सराहनीय है। मोदी जी के माध्यम से इस देश के बाहर भी ये योग की साधना जो हम लोग करते हैं वो पहुंचा है। ये भारतवर्ष को फिर से विश्व गुरु बनाने की तरफ जा रहा है और हम इसके लिए जाने जाते थे। आज हमारी ये परंपरा नहीं है, सदियों का वर्षों का बहुत पुरानी परंपरा हमारी रही है, कहीं विलुप्त हुआ था लेकिन पिछले डेढ़ दशक में हम लोगों ने फिर से इसको शुरू किया है। हमारा निवेदन भी होगा कि इसको अपने साथ साथ लोगों के बीच में फैलाया जाए। मैं अगर अपनी बातें करूं तो आ, हमारे संस्थान में बच्चों को जहाँ पे जहाँ पे रेजिडेंशियल बच्चों को रखा जाता है, लगभग हज़ार बच्चे हैं वहाँ, बच्चियाँ और बच्चे दोनों होते हैं अलग अलग। उन लोगों को योग हर दिन सिखाया जाता है। इसलिए योग के लिए एक व्यवस्था भी बनाई गई है। योग का इंडोर और आउटडोर एक व्यवस्था हमने दिया है, जहाँ पे छात्र सुबह सुबह आकर अपना योग करते हैं, 45 मिनट योग पे टाइम देते हैं और हमने देखा है इसके रिजल्ट में काफ़ी अच्छे परिणाम आने लगे। तो छोटे छोटे बच्चों का, जैसे सर अभी बता रहे थे कि साउथ में जो वो बच्चे जिन जिन्हें पढ़ने में मन नहीं लगता था, उन्होंने इस साधना को किया और इसके बाद वो विश्व के कई देशों तक भ्रमण किया और अपनी ख्याति अर्जित की है। ये भारत की स्वाभाविक जो हमारे पास जो विधा है, जो कला है, इसे हम विलुप्त न होने दें। और जिस तरीके से आपका प्रयास है और आप जिस तरीके से भाग लिए और अपने व्यस्तम समय से निकालकर यहाँ पे आप इकट्ठे हुए हैं, निश्चित रूप से सराहनीय है। और ऐसे ही धीरे धीरे ये प्रसार बढ़ेगा, लोगों तक जाएगा। मेरा बस इतना ही मानना है कि प्रकृति एनर्जी, जो नेचर का एनर्जी है, वो हमारे शरीर का जो एनर्जी है वो दोनों से मैच करता है। हमारा शरीर पांच तत्व से बना हुआ है, क्षिति, जल, पावक, गगन और समीर से बना हुआ है। ये पांच तत्व का जो एनर्जी है हमारे नेचर में, उसके साथ समन्वय करते हैं, उसके साथ हम मिलाते हैं और तब हम कहीं स्वस्थ रह पाते हैं। तो पूर्ण स्वस्थ रहने की एक विधा है। इसमें बहुत सारे लोगों ने, पहले योग गुरुओं ने जिस तरीके से बहुत सहजता से हम लोगों के सामने प्रस्तुत किया है, निश्चित रूप से आज दो योग गुरु यहाँ पे आए हुए थे, एक, एक आर्ट ऑफ लिविंग से भी थी। तो जिस तरीके से प्रचार प्रसार हो रहा है, निश्चित रूप से आने वाले समय में इसका एक व्यापक परिणाम दिखाई देगा। हम उम्मीद करते हैं कि आज के इस विशेष दिन को फेस्टिवल के रूप में जैसे हम मना रहे हैं पिछले कई वर्षों से, लगातार आगे भी हम इस तरीके से लेकर इसके कारवां को आगे बढ़ाते रहेंगे। हर व्यक्ति भाव से और मन से हमारी अपनी परंपरा रही है, हमारा अपना संस्कृति है, ऐसे महसूस कर इसे देश और दुनिया तक फैलाएं। और आज के दिन का सबको बहुत सारी शुभकामनाएं, मंगल शुभकामनाएं। एक बार फिर से जी मीडिया को आज के इस आयोजन के लिए और विशेष अतिथियों का यहाँ आने के लिए धन्यवाद प्रेषित करता हूँ। Thank you.
बहुत बहुत।